हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Pabbly Hindi पे। तो आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है add form responses to Google Sheets. तो यहाँ हम चाहते हैं दोस्तों कि जब भी हमें अपने JotForm में क्रिएट किए गए फॉर्म में एक नया रिस्पॉन्स रिसीव होता है, कोई यूजर एक फॉर्म में अपनी डिटेल्स एंटर करके उस फॉर्म को सबमिट करता है, तो ऑटोमेटिकली हम उस फॉर्म सबमिशन के डेटा को अपनी गूगल शीट में as a new row add कर लें। तो ऐसा करने के लिए हमें क्या करना होगा दोस्तों? ऐसा करने के लिए हमें एक Automation सेटअप करना होगा। लेकिन पहले हम इन दोनों एप्लीकेशंस के बारे में जान लेते हैं। हमारे पास पहली एप्लीकेशन है JotForm, जो कि एक ऑनलाइन फॉर्म बिल्डिंग एप्लीकेशन है, जिससे आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से फॉर्म्स क्रिएट कर सकते हैं एंड then उन फॉर्म्स को अपने यूजर्स के साथ शेयर कर सकते हैं, उनसे उनकी डिटेल्स ले सकते हैं। और दूसरी एप्लीकेशन है गूगल शीट्स, जो कि गूगल का एक ऑनलाइन स्प्रेडशीट प्रोग्राम है। सो यहाँ पे दोस्तों इस Automation को सेटअप करने में एक छोटी सी प्रॉब्लम थी, वो ये कि JotForm और गूगल शीट्स इन दोनों का ही आपस में कोई डायरेक्ट लिंक, कोई नेटिव इंटीग्रेशन नहीं है, कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है जिससे हम कुछ इस तरीके का Automation सेटअप कर सके। तो अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आज हम जिस सॉफ्टवेयर का यूज करेंगे उसका नाम है Pabbly Connect. Pabbly Connect basically एक Automation एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है, जिसकी हेल्प से हम JotForm और गूगल शीट्स इन दोनों को आपस में कनेक्ट करेंगे, कुछ इस तरीके का Automation सेटअप करेंगे जिससे हम अपने JotForm के रिस्पॉन्सेज को ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में अपने गूगल शीट्स में as a new row add कर सके, उसे स्टोर कर सकें। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो में मैं JotForm का यूज कर रहा हूँ रिस्पॉन्सेज रिसीव करने के लिए और JotForm का जो रिस्पॉन्स जो डेटा है उसे गूगल शीट्स में ऐड कर रहा हूँ। लेकिन आप चाहे तो JotForm की जगह Typeform, Pabbly form builder, Elementor form या किसी और ऑनलाइन फॉर्म बिल्डिंग एप्लीकेशन का यूज कर सकते हैं एंड then उसके रिस्पॉन्सेज अपनी गूगल शीट्स में स्टोर कर सकते हैं इस सेम Automation से। और इस वीडियो में सिखाए जाने वाले Automation की सबसे खास बात यह है दोस्तों कि इस Automation को करने के लिए आपको किसी भी तरीके की कोडिंग या प्रोग्रामिंग नॉलेज का आना जरूरी नहीं है। एक नॉन टेक्निकल यूजर भी इस पूरे Automation को बहुत ही इजीली सेटअप कर सकता है। तो चलिए पहले मैं आपको दिखाता हूँ इस Automation का एक रियल टाइम एग्जांपल मेरी अपनी स्क्रीन पे।
तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये वो फॉर्म जो मैंने अपने JotForm अकाउंट में क्रिएट किया है। तो जब भी कोई यूज़र इस फॉर्म को ओपन करके इस फॉर्म में अपनी डिटेल्स एंटर करता है एंड then इस फॉर्म को सबमिट करता है, तो ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में मेरे इस फॉर्म सबमिशन का जो डेटा है, यूज़र के एंटर की गई जो डिटेल्स है, वो मेरी गूगल शीट्स में एक नई रो बन के ऐड हो जाती है। तो चलिए इसे एक बार हम टेस्ट करके देखते हैं। तो अपने JotForm पे मैं एंटर करता हूँ एक यूज़र की डिटेल्स। ओके, सो यहाँ पे मैंने एंटर किया एक यूज़र की डिटेल्स। इस यूज़र का नाम है नितिन कुमार, ये इस यूज़र का ईमेल एड्रेस, उस यूज़र का फ़ोन नंबर, साथ ही साथ एंटर किया है उस यूज़र का एक टेस्ट एड्रेस एंड then यहाँ पे हमारे पास मैंने एंटर किया है एक फीडबैक मैसेज और ये मैसेज कहता है this is a real time example. So यहाँ पे अपने JotForm में एक यूज़र की डिटेल्स एंटर करने के बाद मैं यहाँ क्लिक करता हूँ सबमिट पे।
सो ये हमें बता रहा है कि हमारा जो JotForm में फॉर्म था वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको ले चलता हूँ अपने गूगल शीट पे और वहाँ चल के हम देखेंगे कि जो डिटेल्स हमने अभी JotForm में एंटर करके फॉर्म को सबमिट किया है, यानी कि हमारे JotForm के जो फॉर्म सबमिशन का डेटा है वो ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में हमारे गूगल शीट्स में एक नई रो बन के ऐड हो जाएगा। सो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमें ये है मेरी गूगल शीट और यहाँ हम देख सकते हैं दोस्तों कि वो सेम डेटा, वो सेम नेम नितिन कुमार जो अभी अभी हमने अपने JotForm में एंटर करके फॉर्म को सबमिट किया था, ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम के बाकी सभी डिटेल्स जैसे कि email address, phone number, address और फीडबैक मैसेज, वो सारी डिटेल्स जो हमने अपने फॉर्म में एंटर की थी वो ऐड हो चुकी है हमारे गूगल शीट्स में एक नई रो बन के। तो आप सोच रहे होंगे दोस्तों ये मैंने कैसे किया, कैसे मैंने अपने JotForm में रिसीव हो रहे रिस्पॉन्सेज को, फॉर्म सबमिशन के डेटा को ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम पे अपने गूगल शीट्स में एक नई रो बना के ऐड कर दिया। तो मैं आपको बता दूं, ये जो पूरा प्रोसेस है, ये जो पूरा Automation है हमने अभी अभी देखा, इसे मैंने सेटअप किया है तीन सिंपल स्टेप्स में, जिसमें हमारा फर्स्ट स्टेप है connect Pabbly Connect to JotForm with the help of webhook URL. तो सबसे पहले हम जाएंगे Pabbly Connect में और वहां से मिले एक वेबहुक यूआरएल की हेल्प से JotForm और Pabbly Connect इन दोनों को ही आपस में कनेक्ट करेंगे। फिर आती है हमारी सेकंड स्टेप जो है collect the data from JotForm in Pabbly Connect. तो हमारी सेकंड स्टेप के लिए हम जाएंगे अपने JotForm अकाउंट पे और वहाँ पे जिस फॉर्म का डेटा, जिस फॉर्म के रिस्पॉन्सेस हम गूगल शीट्स में स्टोर करना चाहते हैं, उस फॉर्म में एक टेस्ट सबमिशन, एक डेमो फॉर्म सबमिशन क्रिएट करेंगे ताकि उस नई ऐड हो रही फॉर्म सबमिशन के डेटा को हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सके। फिर आती है हमारी थर्ड और फाइनल स्टेप जो है send the same data to Google Sheets to add form response. तो जो डेटा हमने Pabbly Connect में कलेक्ट किया है JotForm से, जो हमारे फॉर्म रिस्पॉन्सेस हमने Pabbly Connect में कलेक्ट किया है, हमारी थर्ड स्टेप में उन सेम रिस्पॉन्सेस को हम सेंड करेंगे गूगल शीट्स को, ताकि अपने JotForm के फॉर्म रिस्पॉन्सेस को गूगल शीट्स में as a new row add कर सके, वहां पे स्टोर कर सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस आसान से Automation को सेटअप करने की हमारी फर्स्ट स्टेप और चलते हैं Pabbly Connect पे। तो सबसे पहले हम आएंगे अपने ब्राउजर में और यहाँ सर्च करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com. Pabbly dot com enter करते ही ये खुल चुके हैं हमारे पास Pabbly की वेबसाइट। यहाँ हम हवर करेंगे प्रोडक्ट्स पे और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही ये खुल चुका है हमारे पास Pabbly Connect का लैंडिंग पेज। अब हमें यहाँ दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, एक है साइन इन, दूसरा है साइन अप फ्री। अब क्योंकि मेरा Pabbly Connect पे ऑलरेडी अकाउंट है तो मैं क्लिक करता हूँ साइन इन पे। आप साइन अप फ्री पे क्लिक करके दो मिनट में अपना Pabbly Connect पे फ्री अकाउंट बना सकते हैं। इसके बाद हम नीचे स्क्रॉल करके आएंगे Pabbly Connect पे और स्क्रॉल क्लिक करेंगे एक्सेस नाउ पे।
एक्सेस नाउ पर क्लिक करते ही ये खुल चुका है हमारे पास Pabbly Connect का डैशबोर्ड। यहाँ हम क्लिक करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो पे और देंगे इस वर्कफ्लो को एक नाम। तो एग्जाम्पल के लिए मैं इस वर्कफ्लो को नाम देता हूँ JotForm to Google Sheets और क्लिक करता हूँ क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही यहाँ पे हमारे पास हमारा वर्कफ्लो ओपन हो चुका है। एंड then इस वर्कफ्लो में हम देख सकते हैं कि हमें यहाँ पे दो विंडोज दिखाई दे रही है, एक है ट्रिगर विंडो, दूसरी है एक्शन विंडो। तो आप सोच रहे होंगे ये ट्रिगर और एक्शन क्या है, तो मैं आपको बता दूं ट्रिगर और एक्शन बेसिकली वो तो कॉन्सेप्ट्स है, वो तो प्रिंसिपल्स है जिस पे ये पूरा Automation काम करता है। जिसमें ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, यानी कि जब ऐसा हो, और एक्शन कहता है डू दिस, यानी कि ऐसा करे, जब ऐसा हो ऐसा करे। तो आज के हमारे इस वीडियो के यूज़ केस में जब भी हमें JotForm पे एक नया रिस्पॉन्स रिसीव हो तो ऑटोमेटिकली उस रिस्पॉन्स का डेटा हमारे गूगल शीट में as a new row add करे। तो सबसे पहले हम आते हैं अपने ट्रिगर विंडो की तरफ और यहाँ चूज ऐप्स में सर्च करते हैं आज का हमारा पहला एप्लीकेशन जो है JotForm. इसके बाद ये हमसे पूछ रहा है ट्रिगर इवेंट, जिसमें हम सिलेक्ट करते हैं न्यू रिस्पॉन्स, क्योंकि हम चाहते हैं कि जब भी हमें अपने JotForm में क्रिएट किए गए फॉर्म में एक नया रिस्पॉन्स रिसीव हो तो उसका data JotForm Pabbly Connect को सेंड करे। तो अपना ट्रिगर इवेंट सिलेक्ट करते ही Pabbly Connect ने दिया हमें एक वेबहुक यूआरएल। अब इस वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हम JotForm और Pabbly Connect इन दोनों को ही आपस में कनेक्ट करेंगे। और ये कनेक्शन का प्रोसेस हम कैसे करेंगे ये पढ़ते हैं हम इसके नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस पे। तो यहाँ लिखा है open your form in the form builder and click on the settings tab, go to integrations, search for webhook and paste the above URL in add webhook field. तो ये हमें कह रहा है कि जो फॉर्म हमने JotForm में क्रिएट किया था उस पर हम उस फॉर्म पे जाए, हम जस्ट फॉर्म के इंटीग्रेशंस ऑप्शन पे एंड देन इस वेबहुक यूआरएल को वहाँ पे पेस्ट करें। तो चलिए दोस्तों मैं आपको ले चलता हूँ मैं उस फॉर्म पे जो मैंने JotForm पे क्रिएट कर रखा है एंड देन वहाँ चल के हम देखते हैं कि हम इस वेबहुक यूआरएल की हेल्प से कैसे अपने JotForm अकाउंट और Pabbly Connect इन दोनों को ही आपस में कनेक्ट करेंगे। सो यहाँ पे मैंने ओपन कर रखा है मेरे JotForm का डैशबोर्ड और आप यहाँ देख सकते हैं कि ऑल फॉर्म सेक्शन पे मुझे आपको वो फॉर्म्स दिखाई दे रहा है जो मैंने अपने JotForm अकाउंट में क्रिएट किए हैं, जिसमें से आज हम जिस फॉर्म को यूज़ करेंगे उसका नाम है फीडबैक फॉर्म। हम यहाँ क्लिक करते हैं एडिट फॉर्म की बटन पे। एडिट फॉर्म पर क्लिक करते ही हमारे पास वो फॉर्म जो हमने क्रिएट किया है वो ओपन हो चुका है। तो ये फॉर्म है, इसका नाम है फीडबैक फॉर्म। इसे मैंने बिल्ड किया है अपने यूजर्स से, अपने कस्टमर्स से फीडबैक रिसीव करने के लिए। और इस फॉर्म में मैं फॉर्म सबमिट करने वाले यूजर से उसका नाम पूछ रहा हूँ, उसका ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर, उसका एड्रेस और साथ ही साथ उसका फीडबैक मैसेज। एंड देन हम यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं कि इस फॉर्म के हम अभी बिल्ड सेक्शन में हैं। इसके राइट साइड पे हमें यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देता है सेटिंग्स का। हम यहाँ क्लिक करेंगे सेटिंग्स पे।
सेटिंग्स पे क्लिक करते ही हमें यहाँ लेफ्ट साइड पे कई सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से एक ऑप्शन है इंटीग्रेशंस का। तो इसके बाद हम यहाँ क्लिक करेंगे इंटीग्रेशंस पे। इंटीग्रेशंस पे क्लिक करते ही हमें यहाँ कई सारे इंटीग्रेशन के ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से हम यहाँ सर्च करेंगे और यहाँ पे एंटर करेंगे वेबहुक्स। सिलेक्ट करेंगे वेबहुक्स को। तो वेबहुक सिलेक्ट करते ही यहाँ पे हमारे पास एक विंडो खुल चुकी है जो हमसे पूछ रहा है ऐड वेबहुक। तो आपको याद होगा कि Pabbly Connect ने दिया था हमें एक वेबहुक यूआरएल। तो अभी सेम वेबहुक यूआरएल को Pabbly Connect से हम करेंगे कॉपी एंड then इसे JotForm में यहाँ करेंगे इस सेम वेबहुक यूआरएल को पेस्ट। इसके बाद हम क्लिक करेंगे कंप्लीट इंटीग्रेशन पे एंड that's it दोस्तों, हमने सक्सेसफुली एक वेबहुक यूआरएल की हेल्प से अपना JotForm अकाउंट Pabbly Connect के साथ कनेक्ट कर दिया है। यानी कि अपने इस Automation को सेटअप करने की जो हमारी फर्स्ट स्टेप थी, जो थी Pabbly Connect और JotForm, इन दोनों को आपस में एक वेबहुक यूआरएल के थ्रू कनेक्ट करने की, वो हमने कंप्लीट कर दिया है। हम यहाँ क्लिक करते हैं फिनिश पे एंड then अब हम आगे बढ़ते हैं अपने इस Automation को सेटअप करने की हमारी दूसरी स्टेप की तरफ, जिसमें अपने इस JotForm में जो हमने फॉर्म क्रिएट किया है, जो हम यहाँ बिल्ड सेक्शन में देख सकते हैं, इस फॉर्म में एक टेस्ट रिस्पॉन्स, एक डमी यूजर की डिटेल्स एंटर करके इस फॉर्म को सबमिट करेंगे, एक डेमो रिस्पॉन्स जनरेट करेंगे, ताकि हम उस नई ऐड हो रही फॉर्म रिस्पॉन्स का जो डेटा है, उस नए फॉर्म सबमिशन का जो डेटा है, उसे Pabbly Connect में कलेक्ट कर सके। और हम यहाँ Pabbly Connect पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स, यानी कि Pabbly Connect इस वेबहुक यूआरएल के थ्रू कुछ डेटा, कुछ रिस्पॉन्स रिसीव करने के लिए वेट कर रहा है। तो हम आते हैं JotForm पे और यहाँ पे मैं एक यूज़र की डिटेल्स एंटर करके करता हूँ इस फॉर्म को सबमिट। सो यहाँ पे राइट साइड पे मुझे दिखाई दे रहा है एक प्रीव्यू फॉर्म का बटन। मैं इसको टर्न ऑन करता हूँ, राइट साइड पे स्विच करता हूँ इस बटन को एंड then हम देख सकते हैं हमारा ये फॉर्म प्रीव्यू मोड पे। सो यहाँ मैं एंटर करता हूँ एक यूज़र की डिटेल्स। ओके, सो यहाँ पे मैंने एंटर की एक यूज़र की डिटेल्स। इस यूज़र का नाम है कुणाल कपूर, ये इस यूज़र का ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर। साथ ही साथ मैंने एंटर किया है इस यूज़र का एक एड्रेस, एक dummy address and then feedback message में मैंने एंटर किया है this is a demo form submission, एक रैंडम सा फीडबैक मैसेज। अब क्योंकि एक फॉर्म, एक टेस्ट फॉर्म सबमिशन है, इसलिए मैं, मैंने यहाँ पे एक डमी यूज़र की डिटेल्स एंटर की है एंड then इस फॉर्म में एक यूज़र की डिटेल्स एंटर करने के बाद मैं यहाँ क्लिक करता हूँ सबमिट पे एंड सबमिट पे क्लिक करते ही ये हमें बता रहा है कि ये फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, अब क्योंकि हमने Pabbly Connect और JotForm इन दोनों को आपस में इंटीग्रेट किया एक वेबहुक यूआरएल की हेल्प से, तो अब हम यहाँ से चलते हैं Pabbly Connect पे और वहाँ चल के देखते हैं कि, कि क्या Pabbly Connect ने इस फॉर्म सबमिशन का जो डेटा है, जो डिटेल्स अभी अभी हमने फॉर्म में एंटर करके फॉर्म को सबमिट किया है, क्या वो डिटेल्स Pabbly Connect ने वहाँ पे कलेक्ट की है या नहीं। तो हम यहाँ आते हैं Pabbly Connect पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि रिस्पॉन्स रिसीव्ड में हमें यहाँ पे कुछ रिस्पॉन्स दिखाई दे रहा है जो कि उस सेम यूज़र का, उस सेम फॉर्म सबमिशन के डिटेल्स का है जो अभी अभी हमने अपने JotForm में एंटर की करके सबमिट किया था। यानी कि जो डिटेल्स हमने अपने JotForm में एंटर करके फॉर्म सबमिट किया था वो सेम डिटेल्स अब हमें यहाँ पे रिसीव हो चुकी है। यहाँ पे हमारे पास है वो same name Kunal Kapoor, same email address, same number, साथ ही साथ है उस यूज़र का सेम एड्रेस जो हमने एंटर किया था, एंड then एक डेमो फॉर्म सबमिशन, ये मैसेज वो सेम फीडबैक मैसेज जो हमने उस फॉर्म में एंटर किया था। यानी कि दोस्तों इस Automation को सेटअप करने की जो हमारी दूसरी स्टेप थी, जो थी अपने JotForm में एक टेस्ट फॉर्म सबमिशन क्रिएट करने की, ताकि उस नए ऐड हो रहे फॉर्म सबमिशन के डेटा को हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सकें। ये सेकंड स्टेप भी हमने सक्सेसफुली कंप्लीट कर ली है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अपनी थर्ड और फाइनल स्टेप की तरफ, जिसके लिए हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और यहाँ क्लिक करेंगे एक्शन विंडो पे और चूज ऐप्स में सर्च करेंगे गूगल शीट्स, क्योंकि हम चाहते हैं कि JotForm में इस फॉर्म सबमिशन का जो डेटा हमें रिसीव हो रहा है इस डेटा को हम गूगल शीट्स में ऐड करें। तो चूज ऐप्स में गूगल शीट सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ आते हैं एक्शन इवेंट पे और यहाँ सेलेक्ट करते हैं इन कई सारे एक्शन इवेंट्स में से ऐड न्यू रो और क्लिक करते हैं कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही Pabbly Connect हमसे कह रहा है अपना गूगल शीट्स अकाउंट कनेक्ट करने के लिए। सो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं ऐड न्यू कनेक्शन पे एंड then click करेंगे add with connect with Google Sheets पे। कनेक्ट विद गूगल शीट्स पे क्लिक करते ही यहाँ पे Pabbly Connect मुझसे कह रहा है अपना गूगल शीट्स अकाउंट सेलेक्ट करने के लिए। सो यहाँ पे मैंने एक न्यू टैब में ओपन कर रखी है वो गूगल शीट, जिसमें मैं ये रिस्पॉन्स जो है JotForm के वो स्टोर करना चाहता हूँ। तो ये गूगल शीट में कुछ फील्ड्स है जैसे कि name, email, phone number, address और फीडबैक मैसेज के, वो सेम फील्ड्स जो मैंने अपने JotForm में क्रिएट किए थे। एंड then यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आकाश बेलकर, ये है वो गूगल अकाउंट, वो गूगल शीट्स अकाउंट जिसमें ये शीट मौजूद है। सो, यहाँ पे हम अपने Pabbly Connect पे इन अकाउंट्स में से सिलेक्ट करेंगे उस सेम अकाउंट को, आकाश बेलकर को, एंड then यहाँ क्लिक करेंगे कंटिन्यू पे। एंड कंटिन्यू पे क्लिक करते ही हमने सक्सेसफुली अपना Google Sheets account Pabbly Connect के साथ कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद हमें यहाँ पे कुछ फील्ड दिखाई दे रही है, जिसमें से हमारी जो पहली फील्ड है वो है सिलेक्ट स्प्रेडशीट की। सो यहाँ पे नीचे ड्रॉप डाउन में हमें कई सारी स्प्रेडशीट दिखाई दे रही है दोस्तों। ये सारी वही स्प्रेडशीट्स है जो मेरे गूगल शीट्स अकाउंट में ऑलरेडी मौजूद है। तो इन स्प्रेडशीट्स को मैं आपको दिखाता हूँ अपने गूगल शीट्स अकाउंट पे। ओके, सो यहाँ पे आप मेरे गूगल शीट्स अकाउंट पे देख सकते हैं कि यहाँ पे वो आपको सभी सेम स्प्रेडशीट दिखाई देगी जो हमें यहाँ पे Pabbly Connect पे यहाँ ड्रॉप डाउन में दिखाई दे रही है। एंड इन सभी स्प्रेडशीट ऑप्शंस में से हमें सिलेक्ट करनी है वो स्प्रेडशीट जिसमें हम इस JotForm के रिस्पॉन्सेज को स्टोर करना चाहते हैं। सो यहाँ पे जिस स्प्रेडशीट में मैं JotForm के रिस्पॉन्सेज स्टोर करना चाहता हूँ उसका नाम है JotForm Responses.
ओपन करते हैं स्प्रेडशीट को एंड then इस सेम स्प्रेडशीट के नाम को यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ अपने इस सिलेक्ट स्प्रेडशीट के ऑप्शन में। तो यहाँ पे हमारे पास है JotForm रिस्पॉन्सेज, सिलेक्ट करते हैं इसे। तो अपनी स्प्रेडशीट सिलेक्ट करने के बाद ये हमसे पूछ रहा है सिलेक्ट शीट। तो मेरी जो स्प्रेडशीट है जिसमें मैं रिस्पॉन्सेस ऐड करना चाहता हूँ, इसमें सिर्फ एक ही शीट है जिसका नाम है शीट वन। तो Pabbly Connect में इसे मैं एज इट इज़ रहने देता हूँ शीट वन पे। एंड देन हमें यहाँ पे कुछ फील्ड दिखाई दे रही है जिसमें ये हमसे पूछ रहा है name, email, phone number, address और फीडबैक मैसेज। बेसिकली वो सारी सेम फील्ड्स जो हमने अपने गूगल शीट में नए कॉलम्स में ऐड की है, name, email, phone number, address और फीडबैक मैसेज। सो यहाँ पे गूगल शीट्स हमसे पूछ रहा है कि हम इस रो में, इस गूगल शीट में जब एक नई रो में डेटा ऐड करेंगे तो हम इन फील्ड्स में, इन कॉलम्स में क्या डेटा ऐड करना चाहते हैं। तो आपको याद होगा दोस्तों कि यहाँ पे नेम की जगह पे हम ऐड करना चाहते हैं हमारे फॉर्म सबमिट करने वाले यूज़र का नेम, और जो हमें JotForm से रिस्पॉन्सेज रिसीव हुए थे उसमें हमें रिसीव हुआ था फॉर्म सबमिट करने वाले यूज़र का फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, और साथ ही साथ बाकी सारी डिटेल्स जैसे कि ईमेल, फ़ोन नंबर और एड्रेस। तो यहाँ से अपने JotForm में रिसीव हुए रिस्पॉन्सेज में से इन सेम डेटा को, इन सेम डिटेल्स को अब हम मैप करेंगे यहाँ नीचे इन गूगल शीट्स की फील्ड पे। तो हम नेम की, नेम की फील्ड में, नेम के कॉलम में नेम को मैप करने के लिए हम सिंपली इस फील्ड पे क्लिक करेंगे और नीचे जो हमें ड्रॉप, JotForm से जो रिस्पॉन्सेज का ड्रॉप डाउन दिखाई देगा इसमें से सिलेक्ट कर लेंगे यूज़र के फर्स्ट नेम को एंड देन एक स्पेस के बाद हम सिलेक्ट कर लेंगे यूज़र के लास्ट नेम को। सो यहाँ पे इस नेम की फील्ड पे हमने मैप कर दिया है हमारे यूज़र का नेम। इसके बाद ये हमसे पूछ रहा है ईमेल। सो हम फिर से एक बार ईमेल के नीचे दी गए इस ड्रॉप डाउन पे एक बार क्लिक करेंगे और नीचे जो JotForm से रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है उसमें से ईमेल को यहाँ पे मैप कर देंगे। सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे फ़ोन नंबर्स के लिए भी। नीचे ड्रॉप डाउन में से यूज़र के सबमिट किए गए फॉर्म रिस्पॉन्स में से उस यूज़र के फ़ोन नंबर को सिलेक्ट करेंगे एंड सिमिलरली हम एक एक करके मैप करेंगे यहाँ पे एड्रेस को भी। नीचे ड्रॉप डाउन में से पहले ऐड करते हैं address line one, then add करते हैं इस एड्रेस लाइन का एक कॉमा, इसके बाद address line two comma, then हम मैप करते हैं सिटी कॉमा, देन सिटी के बाद हम चाहते हैं आ जाए एड्रेस में स्टेट एंड एट लास्ट आ जाए हाइफन के बाद पिन कोड। तो नीचे ड्रॉप डाउन में से भी हम पिन कोड को भी मैप करते हैं। तो देखा आपने दोस्तों कैसे हमने अपने JotForm से जो अलग अलग फील्ड्स के रिस्पॉन्स रिसीव हुए थे उन्हें यहाँ पे एक एड्रेस की फील्ड में एक साथ मैप कर दिया है, ताकि हमें अपने गूगल शीट में जो हमारे कॉलम में एड्रेस एंटर हो वो एक collective address, complete address enter हो। तो यहाँ पे एड्रेस मैप करने के बाद एट लास्ट ये हमसे पूछ रहा है फीडबैक मैसेज। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और नीचे ड्रॉप डाउन में से सिलेक्ट कर लेंगे उस फीडबैक मैसेज को जो हमारे फॉर्म सबमिट करने वाले यूजर ने एंटर किया है। एंड दैट्स इट दोस्तों, अपने रिक्वायर्ड फील्ड में JotForm से रिसीव हुए सारे रिस्पॉन्सेज को, सारे डेटा को अपने अकॉर्डिंग मैप करने के बाद हम यहाँ क्लिक करेंगे save and send test request पे।
तो save and send test request पर क्लिक करते ही हमें यहाँ पे एक रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है जो हमें बता रहा है कि इस डेटा के बेसिस पे इस डेटा को जो हमने मैप किया था इन कॉलम्स में हमने अपने गूगल शीट में ऐड कर दिया है। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं अपने गूगल शीट्स की तरफ और वहाँ चल के देखते हैं कि क्या सच में हमारे गूगल शीट में इस डेटा के बेसिस पे एक नई रो में डेटा ऐड हुआ है या नहीं। तो हम आते हैं अपने गूगल शीट पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कुणाल कपूर, ये सेम नेम, वो सेम डिटेल्स जो हमने अभी-अभी अपने JotForm में टेस्ट सबमिशन में एंटर की थी, वो हमारे गूगल शीट्स में ऑटोमेटिकली एक नई रो बन के उस पूरे फॉर्म सबमिशन का डेटा ऐड हो चुका है। तो यहाँ पे हमारे पास है same name Kunal Kapoor, same email address, same phone number, same address और साथ ही साथ सेम फीडबैक मैसेज। यानी कि बेसिकली हमारे JotForm में रिसीव हुए सारे फॉर्म सबमिशन के डेटा को हमने ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में अपनी गूगल शीट्स में एक नई रो बन के ऐड कर लिया। यानी कि हमने देखा कि इस Automation को जो हमने सेटअप किया इस वीडियो में, एक ईजी Automation, ये सक्सेसफुली काम कर रहा है। तो चलिए क्यों ना इस Automation को एक बार टेस्ट किया जाए। फिर से हम आते हैं अपने JotForm अकाउंट पे एंड then इस फॉर्म को करते हैं एक बार रिफ्रेश। और यहाँ पे इस JotForm में मैं एंटर करता हूँ एक नई यूज़र की डिटेल्स और हम टेस्ट करते हैं, हम चेक करते हैं कि यहाँ पे हमारे JotForm में एक नई डिटेल्स एंटर करते ही क्या ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में इसके रिस्पॉन्सेज हमारे गूगल शीट्स में एक नई रो बन के ऐड होते हैं या नहीं। तो हम आते हैं JotForm पे। ओके, सो यहाँ पे मैंने एंटर की एक यूज़र की डिटेल्स। इस यूज़र का नाम है हैदर खान, यह है इस यूज़र का ईमेल एड्रेस, उसका फ़ोन नंबर, साथ ही साथ एंटर किया है उसका यूज़र का एक टेस्ट एड्रेस, एक डेमो एड्रेस। एंड then हम यहाँ देख सकते हैं कि फीडबैक मैसेज में मैंने एंटर किया है this is a real time test. तो हमारे JotForm में एक यूज़र की डिटेल्स एंटर करने के बाद मैं यहाँ क्लिक करता हूँ सबमिट पे एंड ये हमें बता रहा है कि हमारा फॉर्म जो है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है, यानी कि हमें अपने JotForm में क्रिएट किए गए फॉर्म में एक नया रिस्पॉन्स रिसीव हो गया है। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं डायरेक्टली अपनी गूगल शीट्स पे और वहाँ चल के देखते हैं कि क्या ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम पे हमारे JotForm पे एक नया फॉर्म सबमिट होते ही क्या हमारे गूगल शीट्स में उस फॉर्म सबमिशन का जो डेटा है, उस फॉर्म का जो रिस्पॉन्स है वो नई रो बन के ऐड होता है या नहीं। तो हम आते हैं अपनी गूगल शीट्स पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं वो यहाँ पे हमारे पास है वो सेम नेम जो हमने अभी अभी अपने JotForm में एंटर किया था हैदर खान, वो सेम ईमेल एड्रेस, वो same number, same address and then साथ ही साथ same feedback message. This is a real time test जो अभी अभी हमने अपने JotForm में एंटर किया था और फॉर्म को सबमिट किया था। यानी कि हमारे JotForm में हमें रिस्पॉन्स फॉर्म सबमिट करते ही ऑटोमेटिकली एकदम रियल टाइम में उस फॉर्म सबमिशन का डेटा हमारी गूगल शीट में एक नई रो बन के ऐड हो गया है। तो हम इस Automation को टेस्ट भी कर चुके हैं दोस्तों कि जो Automation हमने सेटअप किया है ये बहुत ही सक्सेसफुली काम कर रहा है। तो चलिए एक बार हम आते हैं Pabbly Connect में और यहाँ आके देखते हैं कि हमने पूरा Automation एक बार ब्रीफ में समझते हैं हमने ये पूरा Automation कैसे सेटअप किया।
तो सबसे पहले हम आए Pabbly Connect में और वहाँ से मिले एक वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हमने JotForm और Pabbly Connect इन दोनों को ही आपस में कनेक्ट किया। उसके बाद हमने JotForm में गए, अपने JotForm में जो हमने फॉर्म क्रिएट किया था एंड then उस फॉर्म में एक टेस्ट यूजर, एक डेमो यूजर की डिटेल्स एंटर करके उस फॉर्म को सबमिट किया ताकि हम उस ऐड, नए ऐड हो रहे फॉर्म सबमिशन के डेटा को, उस फॉर्म रिस्पॉन्स को Pabbly Connect में कलेक्ट कर सकें। एंड एट लास्ट जो डेटा हमने Pabbly Connect में कलेक्ट किया था उस सेम डेटा को हमने सेंड किया Google Sheets को ताकि हम अपने JotForm के रिस्पॉन्सेज को अपने Google Sheets में स्टोर कर सकें। तो सिर्फ यही एप्लीकेशंस नहीं दोस्तों, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं और अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी जिस पर क्लिक करके आप इस सेम वर्कफ्लो को अपने Pabbly Connect अकाउंट पे क्लोन कर सकते हैं और इस वर्कफ्लो को फ्री में यूज़ कर सकते हैं।
किसी भी तरीके के हेल्प या फीडबैक के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं admin at the rate Pabbly dot com पर या अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं इस लिंक पर। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, ऐसी कुछ Automation और इंटीग्रेशन से रिलेटेड ऑसम वीडियोस के लिए Pabbly हिंदी को सब्सक्राइब करें। तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू।